ज़िंदगी जीना आसान नहीं होता, बिना संघर्ष के कोई महान नहीं होता, जब तक न पड़े हथौड़े की चोट, पत्थर भी भगवान नहीं होता, पत्थर भी भगवान नहीं होता। आइए दोस्तों, इसी उत्साह के साथ शुरू करते हैं Indian Polity के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, which country has a provision of single citizenship? किस देश में एकल नागरिकता है? तो दोस्तों, भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है, जबकि अमेरिका व स्विट्जरलैंड में दोहरी नागरिकता है। Next, how many ways are prescribed for acquiring citizenship? नागरिकता प्राप्त करने के कुल कितने साधन हैं? तो दोस्तों, नागरिकता पांच तरीकों से प्राप्त की जा सकती है। वे हैं या जन्म से, वंश के आधार पर, पंजीकरण द्वारा, प्राकृतिक रूप से या क्षेत्र समाविष्टि द्वारा। ये वो पांच तरीके हैं जिनसे नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। Next, which president use the pocket veto power? सन उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था। अब एक बहुत अच्छा प्रश्न है कि पॉकेट वीटो क्या होता है। पॉकेट वीटो एक ऐसी पावर होती है राष्ट्रपति के पास जिससे वह किसी भी विधेयक को अनिश्चित काल के लिए लंबित कर देता है। उस विधेयक पर न तो कोई स्वीकृति होगी और न ही अस्वीकृति होगी। Next, for which bill he exercise the pocket veto? किस बिल पर उन्होंने पॉकेट वीटो पावर का प्रयोग किया था? तो आंसर है इंडियन पोस्ट ऑफिस, भारतीय डाक बिल। अब यह बिल दोबारा संसद में नहीं आ सकता क्योंकि यह अनिश्चित काल के लिए लंबित कर दिया गया है। Next, article 74 of our constitution states, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौहत्तर क्या कहता है? तो अनुच्छेद चौहत्तर में कहा गया है कि राष्ट्रपति को सलाह व सहायता देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी और उस मंत्रिपरिषद का मुखिया प्रधानमंत्री होगा। तो ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ और अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए। जय हिंद, जय भारत।